दोस्तों, आप सभी का Only Top Study चैनल पर स्वागत है। SSC GD exam 2023 31 January all Shift का एग्ज़ाम कंप्लीट हो चुका है। पूरा Paper Analysis करने वाले हैं। दोस्तों, आज सबसे ज़्यादा क्वेश्चन रिपीट हुए हैं, कहाँ से रिपीट हुए हैं और क्या पैटर्न रहा है, पूरी वीडियो को देखिएगा, बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल रहेगी उन सभी स्टूडेंट के लिए जिनका एग्जाम आगे आने वाले दिनों में है। 125 परसेंट मैं आपको इस वीडियो में कवर कराऊंगा, जो कि पूरे दिन के आ, हर एक Shift में पूछे गए प्रश्न होंगे। चलिए शुरू करते हैं। देखिए, पहला क्वेश्चन है कि सबसे पहले अर्जुन पुरस्कार किसे मिला था? मेरे प्यारे दोस्तों, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और देखिए, पुरस्कारों से संबंधित क्वेश्चन पूछे जाने स्टार्ट हो गए हैं, स्टार्टिंग में नहीं पूछे जा रहे थे, यानी कि जिनकी अभी आगे आने वाली Shift बची हुई है उसमें क्वेश्चन लगातार पूछे जाएंगे पुरस्कारों से। ये पॉइंट नोट कर लेना। तो क्या राइट आंसर रहेगा दोस्तों? कृष्ण दास को तीरंदाजी के लिए दोस्तों ये पुरस्कार दिया गया था। और देखिए, ये भी नोट कर लीजिए कि अर्जुन पुरस्कार की शुरुआत दोस्तों कब हुई थी? 1961 में हुई थी। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है क्योंकि यहाँ से भी क्वेश्चन बन सकता है। अगला क्वेश्चन दोस्तों रिपीट हो चुका है, यामिनी, यामिनी कृष्ण मूर्ति का संबंध किस नृत्य से है? तो मैं कई बार इसको दोस्तों संभावित प्रश्न की वीडियो में भी कवर कराया हूं, और दोस्तों जो हमारा Paper Analysis है ना, उसमें भी कई बार बताया हूं दोस्तों कि भरतनाट्यम और कुचिपुड़ी से संबंधित है यामिनी कृष्ण मूर्ति, और वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था ये। अगला क्वेश्चन आता है, प्रियदर्शी किस शासक को कहा जाता है? तो दोस्तों ये कहा जाता है अशोक को देवप्रिय या फिर प्रियदर्शिनी के नाम से भी जाना जाता है। तो ये पॉइंट आपको नोट कर लेना है। मेरे प्यारे दोस्तों, अगला क्वेश्चन है, 2017 में भारत में शिशु जन्म दर कितनी थी? तो दोस्तों प्रति 1000 जन्म संख्या पर दोस्तों 20.2 दर्ज की गई थी। तो ये आपको नोट कर लेना है। दोस्तों अगला क्वेश्चन है, आ, हाल्डा उत्सव किस राज्य में मनाते हैं? तो ये मनाते हैं दोस्तों हिमाचल प्रदेश में। और देखिए, जिनका एग्जाम दोस्तों आगे आने वाले दिनों में है, पूरी वीडियो को देखिएगा क्योंकि आपके लिए ये भी मैं बताने वाला हूं कि किस प्रकार से तैयारी करनी है आगे के बचे हुए दिनों में। एक एक दिन दोस्तों इंपॉर्टेंट है, अगर सिलेक्शन लेना है तो पूरा एनालिसिस देखिए और फिर बाद में जाकर के दोस्तों ये जरूर जान लीजिएगा कि क्या तैयारी करनी है। दोस्तों अगला क्वेश्चन आता है, भौगोलिक दृष्टि से भारत का सबसे छोटा राज्य कौन सा है? तो दोस्तों गोवा हो जाएगा। अगर पूछा जाए कि जनसंख्या की दृष्टि से सबसे छोटा राज्य है तो दोस्तों वो सिक्किम हो जाएगा। तो साथ ही साथ ये भी इंपॉर्टेंट है पॉइंट, नोट कर लेना। देखिए, जो मैं ब्लू पॉइंट, ब्लू कलर से दोस्तों लिख के ला-, लाता हूँ एक्स्ट्रा पॉइंट, इनसे क्वेश्चन डायरेक्टली पूछ लिए जाते हैं। ठीक है, अगला क्वेश्चन आता है, स्टार्टअप इंडिया इनोवेशन वीक का उद्घाटन किसने किया? दोस्तों राइट आंसर रहेगा पीयूष गोयल जी ने, और ये किया था दोस्तों 10 जनवरी 2022 में। दोस्तों संभावित प्रश्न की वीडियो में मैंने इस क्वेश्चन को कवर कराया था। अगर आप लोगों ने अभी तक मेरी संभावित प्रश्न की वीडियो नहीं देखी है, करीब करीब दोस्तों 15 से 20 वीडियो मैंने संभावित प्रश्न की अपलोड की है। डेली इनमें से दोस्तों 5 से 7 क्वेश्चन आ रहे हैं। अगर आपका एग्जाम दोस्तों अभी आगे आने वाले दिनों में है, ये 15-20 संभावित प्रश्न की वीडियो जरूर देख के जाइएगा।
आपको 100 परसेंट मैं गारंटी के साथ में बोल सकता हूँ कि पाँच से सात क्वेश्चन दोस्तों वहाँ से मिल जाएँगे, क्योंकि अभी तक की ये रिकॉर्ड है दोस्तों, हर एक Shift में वहाँ से क्वेश्चन पूछे गए हैं। एक क्वेश्चन पूछा गया था कि कनाडा में भारत के उच्चायुक्त कौन है, तो संजय कुमार वर्मा है दोस्तों, ये आपको ध्यान रखना है। विद्युत विभवांतर का एसआई मात्रक क्या है, तो ये वोल्ट हो जाएगा दोस्तों, ये भी क्वेश्चन आपसे पूछा गया था। दोस्तों अगर आप किसी भी एग्जाम के लिए तैयारी करते हैं और आप उसकी PDF Download करना चाहते हैं, जैसे कि आप ये वीडियो देख रहे हैं या फिर अभी तक के सभी पेपर के एनालिसिस की PDF Download करना चाहते हैं, तो आपको डाउनलोड करना होगा Only Top Study App. इस ऐप पर दोस्तों सभी PDF फ्री में मिल जाती है और ऐप पे बस सिंपल से क्या, क्या करना है, आपको रजिस्टर करना है फ्री में ही, और जो बीच वाला ऑप्शन है ना यूट्यूब फ्री PDF, इस पर जाना है। और दोस्तों अभी तक जितने भी क्वेश्चन पूछे गए हैं ना, करीब करीब 1000 क्वेश्चन की वो PDF है दोस्तों, मैंने बिल्कुल फ्री में आपको दे दी है और आप जाकर के बस उसको डाउनलोड कर लीजिएगा और पढ़ के जाइएगा एग्जाम में, क्योंकि क्वेश्चन रिपीट होंगे हंड्रेड परसेंट इस PDF से, अभी तक रिपीट हो रहे हैं दोस्तों, ठीक है। ये बिल्कुल फ्री है, तो प्लीज़ आप इस ऐप को दोस्तों फाइव स्टार की रेटिंग जरूर दीजिएगा, इससे हमें काफ़ी मोटिवेशन मिलता है। 6000 के क्वेश्चन आंसर्स की PDF जो हमारी मास्टर PDF है दोस्तों, जिसमें history, geography, polity, economics, physics, chemistry, biology, current affair, computer सभी सब्जेक्ट मिल जाते हैं। स्टैटिक GK भी दोस्तों इसमें है। मात्र वन फिफ्टी रुपीज़ की PDF है और इस PDF का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है। आप हमारी वेबसाइट या व्हाट्सअप नंबर से भी आप इसको परचेज कर सकते हैं। मेरे प्यारे दोस्तों अगला क्वेश्चन आता है फूल का पर्यायवाची। देखिए फूल का पर्यायवाची कई बार रिपीट हो चुका है और इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा, पुष्प हो जाएगा, सारंग हो जाएगा, कुसुम हो जाएगा, ये आपको याद रखना है। कोलंबस ने किसकी खोज की थी, तो ये क्वेश्चन आपसे पूछा जा चुका है दोस्तों। कोलंबस ने किसकी खोज की थी, अमेरिका की खोज की थी और कोलंबस ने दोस्तों 12 अक्टूबर चौदह सौ बानवे में अमेरिका की खोज की थी। ये पॉइंट भी आप लोग नोट कर लीजिएगा। पर्वत का पर्यायवाची दोस्तों शब्द आपसे पूछ लिया गया तो राइट आंसर हो जाएगा शैल, नगर और भूधर पहाड़, ये आपको याद रखना है। दोस्तों अगला क्वेश्चन आता है तिहत्तरवां संविधान संशोधन कब हुआ था दोस्तों, यानी कि किससे संबंधित है, सॉरी ये आपसे पूछा गया था। तो देखिए संविधान संशोधन से संबंधित बहुत सारे संभावित प्रश्न मैंने कवर कराए हैं और उसमें से दोस्तों ये भी संभावित प्रश्न मैंने आपको कवर कराया था और राइट आंसर क्या रहेगा, पंचायती राज व्यवस्था, तो ये आपको नोट कर लेना है। अगला क्वेश्चन आता है पंचवर्षीय योजना सबसे पहले किस देश में शुरू की गई थी? तो मेरे प्यारे दोस्तों पंचवर्षीय योजना सबसे पहले रूस में शुरू की गई थी, यह भी आपको याद रखना है। बारहवीं पंचवर्षीय योजना दोस्तों इसका लक्ष्य क्या था, तो आठ परसेंट का लक्ष्य रखा गया था, यह भी आपको याद रखना है। दोस्तों देखिए बारहवीं पंचवर्षीय योजना से अगर मैं बात करूं अभी तक, देखिए पंचवर्षीय योजनाओं से संबंधित हर एक Shift में क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, बट अगर मैं केवल बारहवीं पंचवर्षीय योजना से बात करूं तो पिछले दो दिनों में दोस्तों पांच क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं, तो आप ध्यान से पढ़ के जाइएगा, हर एक पॉइंट से क्वेश्चन बन रहे हैं। अगला क्वेश्चन आता है अवनति का विलोम शब्द क्या होता है? दोस्तों उन्नति हो जाएगा राइट आंसर, ये आपको याद रखना है।
2011 की जनगणना के अनुसार सबसे अधिक लिंग अनुपात वाला राज्य कौन सा है? दोस्तों राइट आंसर केरल हो जाएगा। अगर आपसे पूछा जाए कि सबसे कम लिंग अनुपात वाला राज्य कौन सा है तो वह दोस्तों आपका हरियाणा हो जाएगा, ये भी नोट कर लीजिएगा। स्वच्छ भारत मिशन की शुरुआत दोस्तों कब हुई थी? तो 2 अक्टूबर 2014 में हुई थी। संभावित प्रश्न की इस वीडियो, वीडियो में दोस्तों मैंने इस क्वेश्चन को कवर करा दिया था, आप जाके देख सकते हैं। लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है संभावित प्रश्न की सभी वीडियो की प्लेलिस्ट का। दोस्तों अगला क्वेश्चन आता है, उपराष्ट्रपति से संबंधित अनुच्छेद कौन सा है? तो राइट आंसर रहेगा अनुच्छेद 63, ये भी आपको नोट कर लेना है। स्वराज पार्टी की स्थापना किसने की थी? तो 1 जनवरी 1923 में दोस्तों स्वराज पार्टी की स्थापना हुई थी, ये भी आप लोग याद रखिएगा। और किसने की थी दोस्तों? देशबंधु चित्तरंजन दास तथा मोतीलाल नेहरू जी ने की थी। तो ये पॉइंट भी आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है। दोस्तों देखिए एक बहुत ही इजी क्वेश्चन पूछा है, मैंने आपको एक कई बार कवर कराया है कि पहली आदिवासी राष्ट्रपति कौन है? तो द्रौपदी मुर्मू जी दोस्तों, जो कि वर्तमान में हमारे देश की दोस्तों राष्ट्रपति जी हैं। और यहाँ पर अगर मैं बात करूँ दोस्तों पहली महिला राष्ट्रपति प्रतिभा पाटिल देवी जी, तो ये भी आप लोग नोट कर सकते हैं। भारत के प्रथम राष्ट्रपति दोस्तों राजेंद्र प्रसाद जी, और भारत का पहला नागरिक दोस्तों कौन होता है? तो राष्ट्रपति होता है दोस्तों भारत का पहला नागरिक। ये तीन पॉइंट जो मैंने एक्स्ट्रा लिखे हैं ये भी नोट कर लीजिएगा, क्योंकि यहाँ से भी क्वेश्चन बन सकता है। अगला क्वेश्चन आता है, मेक इन इंडिया की शुरुआत कब हुई थी? दोस्तों संभावित प्रश्न की वीडियो में इस क्वेश्चन को मैंने बहुत बार मतलब हाईलाइट किया था कि दोस्तों ये क्वेश्चन एग्जाम में 100% पूछा जाएगा और ये आज पूछ लिया गया। देखिए फिक्स नहीं होता है कि किस Shift में आएगा, बट जरूर पता चल जाता है कि कौन सा क्वेश्चन एग्जाम में आएगा। और मेरी संभावित प्रश्न की वीडियो में दोस्तों ये बहुत ज़्यादा अच्छे से कंफर्म हो चुका है कि जो क्वेश्चन मैंने बताया ना अभी तक दोस्तों, उनमें से मैं बिल्कुल अगर एग्जैक्टली बताऊँ तो हर एक Shift में दोस्तों पाँच से छः क्वेश्चन आपके कहीं नहीं जा रहे हैं, केवल उन बीस वीडियो से। तो अगर आपके पास इतना भी समय है दोस्तों तो उन 20 वीडियो को देखने का तो देख के जरूर जाइएगा। तो मेक इन इंडिया की शुरुआत दोस्तों 15 सितंबर 2014 से हुई थी। दोस्तों अगला क्वेश्चन आता है, जो ईश्वर में विश्वास न रखता हो उसको क्या कहते हैं? तो दोस्तों उसको क्या कहते हैं सभी लोग जानते हैं, उसको कहते हैं नास्तिक। तो ये आपको याद रखना है। पाप का विलोम शब्द दोस्तों क्या होता है? पुण्य हो जाएगा। और एक क्वेश्चन था कि आ, कैल्शियम सल्फेट और अमोनियो, अमोनियम क्लोराइड को मिलाने पर क्या बनता है या क्या प्राप्त होता है? तो राइट आंसर दोस्तों हो जाएगा अमोनियम गैस, आ, गैस क्या आ, मिलता है, सॉरी ये हो जाएगा अमोनिया गैस मिलता है। तो ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन हमारा दोस्तों क्या कह रहा है कि डोनी पोलो हवाई अड्डा किस राज्य में है? दोस्तों ये है अरुणाचल प्रदेश में, और प्रधानमंत्री ने अरुणाचल प्रदेश में दोस्तों पहले ग्रीन फील्ड हवाई अड्डे जो कि दोनी पोली ईटानगर का उद्घाटन किया था। ये पॉइंट भी आपको नोट कर लेना है, क्योंकि इससे एक क्वेश्चन पहले भी पूछा गया था कि डोनोपोली हवाई अड्डे का उद्घाटन किसने किया था? तो ये दोस्तों प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने किया था। दोस्तों अगला क्वेश्चन आता है, समुद्रगुप्त ने दक्षिण भारत में कितने राज्यों को एक साथ जीता था? दोस्तों 12 राजाओं को हराया था, इसका मतलब 12 राज्यों को दोस्तों जीता था। उत्तर भारत में 9 राजाओं को हराया था, ये भी आप लोग नोट कर सकते हैं क्योंकि आगे की Shift में ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। दोस्तों अगला क्वेश्चन आता है, स्टंपिंग शब्द किस खेल से संबंधित है? तो दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल क्रिकेट से संबंधित है। तो ये भी इस प्रकार से क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं, ट्रॉफी से संबंधित क्वेश्चंस भी पूछे जा रहे हैं, बट किसी किसी Shift में ये भी आपको नोट कर लेना है। भारत की राजधानी दिल्ली है, तो यूक्रेन की क्या हो जाएगी दोस्तों? की हो जाएगा राइट आंसर। अगला क्वेश्चन आता है, सर्वोच्च न्यायालय को पुनर्विचार करने का अधिकार किस अनुच्छेद में है? तो राइट आंसर दोस्तों हो जाएगा अनुच्छेद 137 से 145 तक। ये भी पॉइंट आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है। अगला क्वेश्चन आता है, भारतीय संविधान भाग चार किससे संबंधित है? दोस्तों राइट आंसर रहेगा मौलिक कर्तव्यों से संबंधित है। भारतीय संविधान के भाग चार में ग्यारह मौलिक कर्तव्य दोस्तों, ये भी नोट कर लेना। इनमें से कौन सा नृत्य महाराष्ट्र महाराष्ट्र नहीं है? देखिए अब आपसे क्वेश्चन पता कैसे पूछे जा रहे हैं दोस्तों नृत्य से संबंधित। अब डायरेक्टली ये नहीं पूछा जा रहा कि महाराष्ट्र का नृत्य कौन सा है, अब पूछा जा रहा है कि इनमें से कौन सा नहीं है। मैं पिछले तीन दिन से नोट कर रहा हूं दोस्तों इस बात को कि आपसे डायरेक्टली ये नहीं पूछा रहा कि कौन सा है कौन सा नहीं है, ये पूछा जा रहा है। तो आप नोट देख लीजिएगा, सारे ये दोस्तों महाराष्ट्र के हैं, बाकी अगर जो नहीं होगा वो आप आंसर लगा सकते थे। आस्तीन का सांप मुहावरे का अर्थ दोस्तों क्या है? तो आस्तीन का सांप मुहावरे का अर्थ हो जाएगा कपटी मित्र, ये पॉइंट आपको नोट कर लेना है। अगला क्वेश्चन आता है, द्रौपदी मुर्मू राष्ट्रपति बनने से पहले कहाँ की राज्यपाल थी? दोस्तों झारखंड राइट आंसर हो जाएगा। और मुर्मू भारत की दोस्तों आज़ादी के बाद पैदा होने वाली पहली राष्ट्रपति हैं। ये क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, नोट कर लेना, एग्जाम में आ सकता है। 2015 से 2021 तक झारखंड के नौवें राज्यपाल के रूप में दोस्तों इन्होंने कार्यभार संभाला था। ये भी पॉइंट आप लोग नोट कर सकते हैं। जनगणना में बिहार का जनसंख्या में दोस्तों कौन सा स्थान है? देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा, बिहार की जनसंख्या कौन से नंबर पर आती है ये पूछ लिया, पहले नंबर दूसरा नंबर नहीं पूछा, अंतिम भी नहीं पूछा, तो तीसरे नंबर पर दोस्तों बिहार की जनसंख्या आती है। और अगर मैं पहले की बात करूं तो उत्तर प्रदेश हो जाएगा, दूसरे की बात करूं दोस्तों महाराष्ट्र हो जाएगा, और सबसे कम जनसंख्या दोस्तों सिक्किम में है। ये क्वेश्चन वैसे कई बार आ चुका है ऑलरेडी। अगला क्वेश्चन आता है, जम्मू कश्मीर के राज्यपाल कौन है? मेरे प्यारे दोस्तों क्वेश्चन फिर से रिपीट हो गया, मनोज सिन्हा इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। जम्मू कश्मीर के पहले गवर्नर सत्यपाल मलिक जी थे। ये क्वेश्चन आपसे पूछा जाए तो आप इसको बिल्कुल करेक्ट करके आइएगा, आगे की Shift में ये पूछा जा सकता है।
अगला क्वेश्चन आता है, द्वितीय गोलमेज सम्मेलन कब हुआ था? तो 1931 में दोस्तों द्वितीय गोलमेज सम्मेलन हुआ था। पहला गोलमेज सम्मेलन दोस्तों 1930 में हुआ था। तीसरा गोलमेज सम्मेलन दोस्तों 1932 में हुआ था। यह भी पॉइंट आप लोग नोट कर लेना। अगला क्वेश्चन आता है, नीति आयोग के उपाध्यक्ष कौन थे, कौन है? दोस्तों doctor Suman K Bery right answer हो जाएगा। ये मैंने कई बार आपको संभावित प्रश्न की वीडियो में कवर कराया है, जाकर के आप लोग देख सकते हैं। भूपति का पर्यायवाची दोस्तों क्या होता है? भूप, नरेश, महिपति, अवनीश और नरपति, नरेंद्र, इस प्रकार से आप लोग नोट कर सकते हैं। संभावना का विलोम दोस्तों क्या हो जाएगा? असंभावना, ये भी आप लोग नोट कर सकते हैं। एक क्वेश्चन था, 104वां संविधान संशोधन दोस्तों किससे संबंधित है? देखिए लोकसभा और राज्य विधानसभाओं में एंग्लो इंडियन की सीटों को सीटों के आरक्षण को समाप्त कर दिया, ये दोस्तों 104वें संविधान संशोधन में ही किया गया है। एस सी एस टी के लिए दोस्तों आरक्षण को 10 साल के लिए बढ़ा दिया, ये भी आप लोग नोट कर सकते हैं। नागालैंड की पहली महिला जो राज्यसभा की सदस्य बनी फांगनोन कोन्यांग दो, दोस्तों ये बनी थी 2017 में, ये भी आप लोग नोट कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन दोस्तों, दूध और क्रीम किसका उदाहरण है? तो ये तरल, तरल पदार्थ का दोस्तों ये ऑप्शन में था, तो यही आपको आंसर लगाना था। हरित क्रांति कब लागू हुई थी? तो 1965 से 68 दोस्तों हरित क्रांति लागू हुई थी, ये भी नोट आप लोग कर लीजिएगा। अगला क्वेश्चन आता है, छठ पूजा में किसकी पूजा की जाती है? तो भगवान सूर्य देव की दोस्तों पूजा की जाती है छठ पूजा में, ये भी आप लोग नोट कर सकते हैं। देखिए गांधी जी ने दोस्तों दूसरे गोलमेज सम्मेलन में भाग लिया था, ये भी एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है, नोट कर लेना, आगे पूछा जा सकता है। इलाहाबाद में दोस्तों स्तंभ किसने बनवाया था? तो अशोक ने और समुद्रगुप्त के मंत्री दोस्तों दरबारी कवि हरिसेन द्वारा इसकी रचना की गई थी, ये भी आप लोग नोट कर लीजिएगा। हरित क्रांति भारत में क्यों आई थी दोस्तों? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? ताकि आज़ादी के बाद दोस्तों भूख और गरीबी के कम को कम किया जा सके, ये भी आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन आता है दोस्तों, जल का पर्यायवाची वारी, पानी, नीर, सलील, तोय, ये आपका राइट आंसर रहेगा। दोस्तों छठी खालिस्तान का याद रखना, तो छठी का दूध याद रखना दोस्तों, इस प्रकार से क्वेश्चन हो जाता, ये आपसे पूछा गया था। पंजाब का लोक नृत्य इनमें से कौन सा नहीं है? मैंने आपको पहले बताया था दोस्तों, इसी प्रकार से क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। तो पंजाब के कौन कौन से लोक नृत्य हैं ये नोट कर लीजिएगा, आगे से आपके ये सारे क्लियर हो जाएंगे। मेरे प्यारे दोस्तों, अगर आपको इस PDF का, सॉरी, इस वीडियो का PDF Download करना है या फिर जो अभी तक के यानी कि 10 जनवरी से लेकर के दोस्तों 31 जनवरी तक की सारे के सारे पूछे गए SSC GD में क्वेश्चंस को डाउनलोड करना है केवल एक PDF से, तो आप Only Top Study App को डाउनलोड करिए और इसमें यूट्यूब फ्री PDF वाले सेक्शन में जाकर के दोस्तों आप लोग इस PDF को डाउनलोड कर सकते हैं। इसमें एक SSC GD का अलग से सेक्शन मिल जाएगा दोस्तों, वहां से जाके 1000 क्वेश्चन की जो PDF है उसको डाउनलोड करिए, उससे पढ़ के जाइएगा, क्योंकि जो क्वेश्चंस रिपीट हो रहे हैं ना, 5 से 7 क्वेश्चन रिपीट हो रहे हैं, वो आपको यहाँ से मिल जाएंगे। और इसके अलावा भी दोस्तों जो एक्स्ट्रा फैक्ट मैंने बताया है उसमें से दोस्तों आपको क्वेश्चन मिलने की संभावना बहुत ज़्यादा है, तो ज़रूर इस PDF को डाउनलोड कर लीजिएगा। ऐप को दोस्तों 5 स्टार की रेटिंग करिएगा, काफ़ी आपके लिए मेहनत कर रहे हैं और काफ़ी मोटिवेशन आपका मिलता है आपके एक अच्छे कमेंट से दोस्तों मतलब आप समझ लीजिएगा एनर्जी इतनी हो जाती है कि और भी वीडियोस बनाने के लिए और और भी मेहनत करने के लिए दोस्तों हम बिल्कुल लग जाते हैं, ठीक है। और PDF अगर आपको डाउनलोड करनी है दोस्तों हमारी पेड PDF वन फिफ्टी रुपीज़ वाली, तो वो ऐप पर तो नहीं मिलेगी, बट हमारी वेबसाइट पर जाके आप इसको ले सकते हैं दोस्तों, या फिर व्हाट्सअप नंबर पे मैसेज करके भी ले सकते हैं। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, और प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, और जिनका एग्जाम अभी आगे आने वाले दिनों में है वो दोस्तों डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए प्लेलिस्ट के लिंक से पढ़ाई करिए, क्योंकि वहाँ पे आपको दोस्तों मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखिए क्या-क्या दिया है, 20 टॉपिक ऐसे जिनसे बार-बार क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, उसकी प्लेलिस्ट दे दी है दोस्तों। साथ ही साथ मैंने, अ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ही दोस्तों संभावित प्रश्न की प्लेलिस्ट भी दे दी है। अगर आप इन दो, अ, प्लेलिस्ट को भी देख के जाते हैं तो दोस्तों 10 क्वेश्चन आपके कहीं गलत नहीं होंगे, बिल्कुल वहीं से क्वेश्चंस बार-बार रिपीट हो रहे हैं, ठीक है। चलिए thank you so much, bye bye everyone, take care, ख्याल रखें अपना।